हाय फ्रेंड्स, सबको मेरी तरफ से हैप्पी होली। देखिए होली के लिए स्पेशल डिश है गुंजिया। बहुत टेस्टी इजी मेथड में आपको मैं सिखाती हूँ कैसे बनाने का बोल के, बहुत टेस्टी रहता है। देखिए इसका अंदर का स्टफिंग, स्टफिंग तो लाजवाब, इतना टेस्टी रहता है ना। देखिए आप भी इस बार होली में यही बनाइए, ट्राई कीजिए, तो फिर मुझे बताइए। देखिए कितना टेस्टी होता है ना। एक बार आप ट्राई करके देखिए। तो लेट क्यों, चलिए किचन में जाएंगे। कैसे बनाने का है मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता देती हूँ। बहुत इजी है और बहुत टेस्टी भी है। चलिए किचन में जाएंगे। इसके लिए मैंने होममेड कोवा बना रही हूँ। एक लीटर दूध लिया है, इससे मैं अभी कोवा बना लेती हूँ। कोवा बनाने का कैसे बोल के मैंने आपको बताया था ना। देखिए ये मेरा होममेड कोवा है, एक लीटर दूध से मैंने बनाया है। बाहर से फेस्टिवल का टाइम है सब मिलावट रहता है, इसीलिए घर में बनाने का बहुत अच्छा है। आधा घंटे में आपको कोवा रेडी हो जाएगा। हो सकता है तो आप भी घर पे बना दीजिए। देखिए एक लीटर दूध में मैंने इतना कोवा बना दिया। अभी मैंने आधा ग्लास सूजी डाल रही हूँ। सूजी है ना कच्चा नहीं रहना चाहिए तो टेस्ट अच्छा नहीं रहता है, इसीलिए थोड़ा हमको इसको फ्राई करना चाहिए कच्चा स्मेल जाने तक। तो इसको थोड़ा फ्राई कर देंगे। कच्चा स्मेल रहता है तो अच्छा नहीं रहता है, इसीलिए हमने इसको फ्राई करेंगे। और देखिए मैंने थोड़ा कैशू लिया है। कैशू ड्राई फ्रूट्स रहता है ना, तो गुंजिया बहुत टेस्टी रहता है, इसलिए उसको मैंने छोटा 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 काट रही हूँ। यहीं पे मेरा सूजी भी फ्राई हो रहा है। देखिए ये मैंने बना के रखा था, एक लीटर दूध का कोवा है ये, होममेड कोवा। इसको हमने ना अच्छी तरह मिक्स करना चाहिए। ये है नारियल का बुरादा, सूखा हुआ नारियल का पाउडर है, तो ये दुकान में आपको मिल जाएगा। एक गिलास मैंने वो लिया है। अभी इसको भी मैंने अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ, कहाँ पे गांठ नहीं रहना चाहिए। सूजी, मावा और नारियल का बुरादा, इसको अच्छी तरह मैंने मिक्स कर रही हूँ। कहाँ पे गांठ नहीं रहना चाहिए वो आपने देखना चाहिए, अदरवाइज़ अच्छा नहीं रहता है गुंजिया। इसको अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए तो टेस्टी हो जाता है। साथ में सब मैं फ्राई कर रही हूँ, धीमी आग में रखा है, कम फ्लेम में रखिए, ज़्यादा फ्लेम मत होना क्योंकि सब ड्राई है ना, इसलिए जल जाने का चांसेस ज़्यादा रहता है, इसलिए सिम में रख के इसको अच्छी तरह आपने फ्राई कीजिए। देखिए ड्राई फ्रूट्स मैंने कैशू लिया है और किशमिश भी लिया है। आपका टेस्ट के हिसाब से आप कितना भी यूज़ कर सकते हैं, अच्छा टेस्ट रहता है। तो इसको भी थोड़ा हल्का सा हमने फ्राई करेंगे। दो Spoon मैंने घी डाला है, घी में इसको अच्छी तरह मैंने फ्राई कर रही हूँ क्योंकि इसका थोड़ा कच्चापन जाना चाहिए।
धीमे आग में रख के मीडियम फ्लेम में इसको आप अच्छी तरह फ्राई कीजिए। थोड़ा फ्राई होने के, थोड़ा फ्राई होने के बाद अभी हमने उसका अंदर भूंज के रखा था हमारा सूजी, खोआ और नारियल का बुरादा, इसमें मिक्स करेंगे। कहाँ पे भी गांठ नहीं रहना चाहिए, इसको अच्छी तरह हमने मिक्स करेंगे। थोड़ा फ्राई हो जाता है ना, सब बहुत टेस्टी रहता है। आपको इसमें घी कम लग रहा है तो और भी थोड़ा घी डाल सकते हैं। अभी देखिए एक गिलास मैंने शक्कर लिया है, आपका मीठा का हिसाब से आप ले सकते हैं। हम लोग थोड़ा कम शक्कर यूज़ करते हैं, मीठा ज़्यादा पसंद नहीं करते, इसलिए मैंने कम यूज़ किया है। आपको चाहे तो आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने आठ इलायची लिया है। शक्कर के साथ इलायची पीसते हैं ना तो फटाफट अच्छी तरह एकदम पाउडर जैसा पीस जाता है, इसीलिए मैंने आठ इलायची भी पीस लिया। देखिए अभी हमारा शक्कर पाउडर हो गया। अभी भी उसको भी मैंने इसमें मिक्स कर रही हूँ। आपका टेस्ट के हिसाब से आप शक्कर ऐड कर सकते हैं। देखिए अभी इसको मैंने अच्छी तरह मिक्स कर दिया। दो मिनट तक कम आग में आपने इसको थोड़ा फ्राई कर दीजिए। मीन्स सब कुछ अच्छी तरह मिक्स होना चाहिए। सूजी है, नारियल का बुरादा है, खोआ है, ड्राई फ्रूट्स है, ये सब अच्छी तरह एक एक मिक्स हो गए तो टेस्ट बढ़ता है। देखिए अभी यहीं पे मैंने पाँच स्पून घी डाला है। घी का अंदर अभी ये मैंने फ्राई करके रखा था वो सब और एक बार डाल के अच्छी तरह फ्राई करती हूँ तो बहुत टेस्ट अच्छा रहता है। सब मिल गया देखिए। तो अभी घी के साथ बहुत टेस्टी रहता है ये हमारा स्टफिंग। आप एक बार बना के देखिए फिर मुझे बताइए कैसे है बोल के, बहुत टेस्टी रहता है। देखिए सब मिक्स हो गया है, हमारा स्टफिंग रेडी हो गया। अभी अभी मैंने सब स्टफिंग के लिए रेडी कर दिया। अभी इसको हमने साइड में रख देंगे। देखिए इतना टेस्टी है ना, बहुत टेस्टी है।
अभी हमने बना देंगे डो। इसके लिए मैंने ले रही हूँ आधा किलो मैदा ले रही हूँ।
इसमें है ना थोड़ा नमक डाल रही हूँ, तो कुछ भी मीठा बनाते हैं ना उसमें थोड़ा नमक आपने ऐड करते हैं तो बहुत टेस्टी रहता है। इसलिए मैंने एक Pinch मैंने नमक लिया है। आपको चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो उसको स्किप कर सकते हैं। अभी देखिए मैंने वन फोर्थ घी लिया है। आप कितना मैदा लेते हैं उसका वन फोर्थ आपने घी लेना चाहिए। इसको हमने अच्छी तरह मिक्स कर देंगे।
देखिए ऐसा हमने अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और हाथ में ऐसा हमने मुट्ठी ले लिया तो वो अच्छी तरह देखिए डो जैसा हमको दिखना चाहिए। देखिए ऐसा हो गए तो हमारा आटा गुंजिया के लिए परफेक्ट है। अपने वन फोर्थ घी लेना चाहिए, तभी इसका मेजरमेंट अच्छा रहता है, यह आपने याद रखना। अभी इसमें हमने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो बना देंगे। ज़्यादा हमने रोटी का आटा जैसा मत करना। देखिए ऐसा इसको मैंने अच्छी तरह मिक्स नहीं कर रही हूँ, हल्का फुल्का पानी डाल के मैंने इसको देखिए डो बना दिया है। एकदम टाइट है डो, पानी जैसा मत करना तो टेस्ट नहीं आएगा। देखिए एकदम टाइट है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने बना दिया है। देखिए आपको दिख रहा है ना। अभी इसको मैंने अच्छी तरह मैश नहीं कर रही हूँ, अच्छी तरह रोटी की जैसे डो नहीं बना रही हूँ। सब अच्छी तरह मिक्स कर दिया मैंने। अभी इसको आधा घंटे के लिए मैंने ढक के रख देती हूँ तो सॉफ्ट हो जाता है। हमने ये सब डाला है ना, सब अच्छी तरह पकड़ लेगा, घी नमक आटा सब एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए आधा घंटा हो गया। अभी मैंने इसको अच्छी तरह डो को मैश कर रहे हैं।
देखिए आधा घंटा हो गया डो का, अभी हमने तैयार करेंगे। देखिए ये है गुजिया बनाने का मोल्ड। देखिए इसको मैंने इसका ऊपर रख दिया। पहले रोटी के जैसा हम बेलना चाहिए, उसके बाद एकदम पतला बेलना चाहिए, मोटा नहीं बेलना चाहिए। और देखिए मैंने दोनों साइड ते पानी लगा रही हूँ। पानी लगाए तो है ना अच्छी तरह वो बंद हो जाता है। देखिए मैंने अभी एक एक स्पून मैंने स्टफिंग डाल रही हूँ। आपको चाहिए तो दो स्पून भी डाल सकते हैं, आपका टेस्ट के हिसाब से आप डाल दीजिए। मैंने एक स्पून डाल रही हूँ। देखिए इसको साइड का सब कुछ है ना ऐसा अच्छी तरह प्रेस करके आप निकाल लीजिए, तब उसका मुंह नहीं खुलेगा। हम तेल में डालते हैं तो भी वो टाइट ही रहता है, इसीलिए मैंने पानी लगाया है। आप भी हल्का पानी लगा दीजिए, एकदम टाइट होके उसका मुंह बंद हो जाएगा। देखिए अदरवाइज उसका मुंह खुल जाता है ना। देखिए कितना अच्छा टाइट हो गया है। मुंह खुल जाएगा तो आप तेल में डालते हैं तो सब तेल में स्प्रेड हो जाएगा, इसीलिए वो आप ध्यान से देखना चाहिए मुंह बंद है क्या बोल के। तो इसीलिए आपने थोड़ा हल्का सा पानी डाल के उसको बंद करना चाहिए। देखिए अभी नेक्स्ट डो थोड़ा लेके मैंने अभी रोटी जैसा बना रही हूँ। इसको एकदम अच्छा पतला बेलिए, पतला बेलेगा तभी इसका टेस्ट बढ़ता है, मोटा नहीं होना चाहिए। देखिए पेपर जैसा मैंने पतला सा बना दिया है, मोटा टेस्ट नहीं होता है मेन, इसीलिए इसीलिए एकदम पतला आप बेलिए तभी उसका टेस्ट बढ़ता है। देखिए थोड़ा ये सब टाइम लेता है, लेकिन क्या बहुत टेस्टी होता है। कम से कम आपको आधा घंटा तो पकड़ेगा ये सब बनाने के लिए, लेकिन सब कुछ हो जाता है घर में, इतना टेस्टी आप बनाए हैं तो। देखिए इसको मोल्ड का अंदर अच्छी तरह डाल के ऐसा हमने स्टफिंग डालना चाहिए। देख लीजिए अभी इसको दोनों साइड मैंने पानी लगा दिया है, आप भी पानी लगा दीजिए। फिर उसको अच्छी तरह प्रेस करके हमने साइड वाला कॉर्नर का सब काट के निकाल देंगे। लेकिन याद रखना अच्छी तरह इसको स्टफ करना, अदरवाइज सब मुंह खुल जाता है। मुंह बिल्कुल खुलना नहीं है, ऐसा आपने उसको बंद करना चाहिए। प्रेस कर दीजिए अच्छी तरह। देख लीजिए कितना अच्छा हो गया। ऐसा आपको प्रेस करना चाहिए। मैंने आपको दो तीन दिखा रही हूँ क्योंकि आप गलती नहीं करना चाहिए, इसीलिए देख देखिए शीट को हमने अभी बना दिया है रोटी, उसको अच्छी तरह ऐसा हमने फैलाना चाहिए। उसके बाद दोनों साइड हमको पानी लगाना चाहिए। उसके बाद आपने एक स्पून या दो स्पून आपका टेस्ट के हिसाब से आप स्टफिंग उसका अंदर डाल सकते हैं। फिर उसको आपने अच्छी तरह बंद कर दीजिए। देखिए मैंने पानी डाल लगा रही हूँ, अदरवाइज मुंह खुल जाता है, इसलिए वो आप खास ध्यान रखिए, दोनों साइड अच्छी तरह पानी लगा दीजिए। अभी उसको अच्छी तरह हमने प्रेस कर देंगे, तब मैदा है ना, पानी डाल दिए तो एकदम टाइट होके पकड़ लेता है, इसीलिए आपको प्रेस करना चाहिए। देखिए प्रेस मैंने किया है, साइड वाला कॉर्नर का सब मैंने अभी काट के निकाल रही हूँ। देख लीजिए ऐसा आप स्टेप बाय मैं स्टेप आपको दिखा रही हूँ कि आपका गलती नहीं होना चाहिए। देख लीजिए कितना सुंदर होके आ गया है। देखिए कहाँ पे भी मुंह खुला नहीं है, यही आपको खास करके ध्यान रखना चाहिए, अदरवाइज मुंह खुलेगा तो ख़त्म। देखिए मैंने पूरा बना दिया है। अभी आपको तेल में डाल के कैसे फ्राई करने का वो भी मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाती हूँ। देखिए मैंने लोहा का कढ़ाई रखा है गैस का ऊपर, मैंने तेल डाल दिया। तेल को अच्छी तरह गर्म होना चाहिए। देखिए अभी गर्म हो गया है, मैं इसमें अभी गुंजिया डाल रही हूँ। देखिए और गुंजिया डालने के बाद एकदम कम फ्लेम में होना चाहिए, इसमें कभी आपने फुल फ्लेम में रखना नहीं चाहिए। फुल फ्लेम में रखेगा तो क्या होता है, ये मैदा है ऊपर का अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा, लेकिन अं-, अंदर हमारा स्टफिंग है ना, अंदर का ये अच्छी तरह फ्राई नहीं होता है, इसीलिए एकदम कम फ्लेम में रख के इसको आपने फ्राई कीजिए। देखिए मेरा तो एकदम टोटली कम में मैं रखी हूँ।
कितना कम में रखेगा ना, धीरे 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 ये हो जाता है, बहुत टेस्टी आपको देगा। इसीलिए बोल रही हूँ, गुंजिया आप तेल में डालने के बाद एकदम कम फ्लेम में रख के इसको फ्राई कीजिए। आप इसमें डाल के कुछ भी काम कर सकती है दूसरा, आराम से ही होते रहेगा, इसलिए टेंशन नहीं है। दो दो मिनट में आके एक बार देख के जाइए, बस हो जाएगा धीरे धीरे। तब तक के लिए बाकी का भी आप बना सकते हैं, है ना। लेकिन इसका टेस्टी है ना लाजवाब। आप एक बार बना के देख के मुझे बताइए कैसे है बोल के। इजी है, फटाफट हो जाता है और घर में तो सब लोग इसको आप पसंद करेंगे। आप एक बार बना के देखिए। और इसका एकदम स्टफिंग है ना मज़ेदार है, क्योंकि इसमें हमने खोवा डाला है, है ना, नारियल का बुरादा डाला है, सूजी है, ये सब मिक्स हो गए तो ड्राई फ्रूट से यम्मी रहता है टेस्ट। देखिए एकदम मैंने सिम में रखी हूँ फ्लेम को, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि आप भी ऐसे सिम में रखिए, धीरे धीरे होते रहेगा। अदरवाइज़ पूरा फ्लेम में रहेगा तो ऊपर के एकदम काला हो जाएगा फटाफट, मैदा है ना, तो इसलिए कितना होता है उतना सिम में रख के इसको आप अच्छी तरह फ्राई कीजिए। देखिए
देखिए धीमी आग में कितना अच्छी तरह फ्राई हो रहा है। देखिए धीरे धीरे, वही मैं स्पेशली आपको दिखा रही हूँ। ऐसा हो जाता है, उसका कलर भी अच्छी तरह ये फ्राई हो जाएगा और टेस्ट भी बढ़ जाता है। इसलिए आप ध्यान रखिए, कभी भी गुंजिया बनाने का वक्त फ्लेम ज़्यादा मत रखना, कम फ्लेम में रख के इसको आपको फ्राई करना चाहिए। देखिए ऐसा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा ना तो आपका गुंजिया रेडी। देख लीजिए इसको अच्छी तरह नीचे तेल जाना चाहिए, इसीलिए मैंने इसको थोड़ा साइड करके रखी हूँ। एक्सेस तेल रहता है ना सब नीचे चले जाएगा। अभी मैंने एक स्टेनर में डाल रही हूँ, बाय चांस इसमें एक्सेस तेल है तो वे नीचे जाने दो बोल के। अभी मैंने सेकेंड ट्रिप डालती हूँ। देखिए धीरे धीरे डालिए, अदरवाइज़ तेल एकदम गर्म रहता है तो हाथ में गिरने का चांसेस भी होता है, इसलिए ध्यान से कीजिए। देखिए कम आग में मैं रखी हूँ, फुल फ्लेम में मत रखना, ध्यान रखना है स्पेशली। देख लीजिए अभी सेकेंड ट्रिप में डाल रही हूँ, कितना धीरे धीरे। देखिए देखिए कम में रखी हूँ।
देखिए कितना अच्छी तरह हो रहा है, एकदम कम में है, इसीलिए मैं तो दूसरा काम भी कर रही हूँ और भी है गुंजिया, उसको सब बेल रही हूँ, स्टफिंग कर रही हूँ। तो ये इसका काम हो रहा है धीरे धीरे। और स्पेशली मैं बोलती हूँ आप लोहा का कढ़ाई ले लीजिए, लोहा का कढ़ाई से बहुत अच्छा होता है। तो आपके पास इतना बड़ा वाला लोहा का कढ़ाई है तो उसको यूज़ कर दीजिए, हेल्थ के लिए भी अच्छा है। और अच्छी तरह लोहा का कढ़ाई में एकदम बहुत बढ़िया हो जाता है। तो देखिए ऐसा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हमारा गुंजिया रेडी। तो देखिए हो गया है, अभी इसको हमने निकाल लेंगे। देखिए एक्सेस तेल रहता है ना, वो सब नीचे चले जाएगा। इसके लिए निकालने के बाद थोड़ा आप ऐसा स्लाइड कर दीजिए तो एक्सेस तेल रहता है सब नीचे चल जाएगा। देखिए हमारा हो गया है गुंजिया। ऐसे आप भी बना के देखिए, है ना। देखिए हमारा गुंजिया रेडी टू ईट। मैंने बताया ऐसे स्टेप बाय स्टेप बनाइए तो फिर मुझे बताइए कैसे है बोल के। आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब करना भूलना मत। अभी हम लोग नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।